हलो एवरिवन इस चैनल की एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में इस तरह का एक चोटा सा प्यारा सा नन्ना मुन्ना सा जो है एक चोटा सा स्पीकर बनाने वाला हूँ जो की ब्लुटूथ स्पीकर है अगर आप बनाऊगे तो आप को बनाने में कोई बी तक लिप नहीं आगे अगर आप इस वीडियो को पूरा दे करने हम बात करने वाल है पहला को इसका Com scans के बारे में बात करेंगे देन हम इसकी body बनाएंगे और body बनाने के बाद मैं इसका circuit पुरा complete करके बताऊंगा आपको और उसके बाद हम करेंगी इसकी assembling और at the end यानि last में हम इसकी करेंगे testing तो या टेस्टिंग जो काफी जादा interesting है तो please testing तक तो इस वीडियो को जरूर देखना अब बात करते हैं components के बारे में यहां पर यह 4 x 2.5 cm का आप पर मैंने plastic के 6 pieces लिए है और इसको मैंने आपर cut कर लिए है कुछ इस तरह से देन उसके बाद हमको एक चाहिए यहां पर 5 volt audio module देन उसके बाद एक Bluetooth module की इस तरह से देन उसके बाद हमको चाहिए एक charging module हमारी battery को चार और उसके बाद हमको यहां पर चाहिए एक 3.7 volt की battery देन उसके बाद फ्रेंड हमको चाहिए कुछ wires इस तरह से मैं यहां पर दो तरह के बार यहां पर यूज करा हूँ आप यहां पर देख सकते हो तो अभी बात करते हैं इसके body structure बनाने के बारे में यहां पर देख सकते हो म और इसको मैंने एक side से open ही रखा है और इसको जो है आप फिर्की के मज़े से अच्छे से चिपका देना और यहां पर मैंने थोड़ा थोड़ा इसको sand paper से घस भी दिया है then friend हमारा जो आखरी piece बचा हुआ था उसके उपर में जो है आपर speaker लगाने वाला हूँ तो उसके लि क्योंकि मैं इसको cut कर रहा था तो यार बीच में से टूट भी गया था तो इसको मैंने फिर से फिर की के मज़र से यहां पर चिपका दिया है then उसके बाद यहां पर हमको एक जाली लेनी है कुछ इस तरह सकते हो then उसको मुझे इसके उपर जो अच्छी तरह से चिपका देन है तो फ्रेंड हमारे स्पीकर का बॉड़ी जो है अभी रेडी हो चुका है तो चलिए नेक्स्ट प्रोसेस पर चलते हैं तो फ्रेंड अभी बात करते हैं इसके सर्किट कनिक्संस के बारे में यहां पर हमको जो है ब्लूटूथ मॉडूल और हमारा जो फाइव वर्ड का आ दिया है देन उसके बाद हम में जो इसके सभी जो कनेक्शन से यल टी आर का जो कनेक्शन है इस पर मैं आप तरह से स्वोडरिंग कर दूँगा और जो फाइव बोल्ट का जो है इनपूट देनी के लिए था उसपे भी मैं यहां पर दोनों जो है दोनों ही ब्लुटूथ कुछ इस तरह से सर्कीट में कनेक्ट कर दूँगा यहाँ पर देख सकते हो मैंने यहाँ पर बैटरी को भी कनेक्ट कर दिया है और चार्जिंग मॉडल को भी कनेक्ट कर दिया है और उसके बाद मैंने यहाँ पर जो स्विच था उसको भी कनेक्ट कर दिया है अगर आप जानन जोटा सा स्लॉट कट किया है जहां पर मैं जो है ओन आप का स्विच है यहां पर लगाने वाला हूं और उसके बाद जो दूसरी तरफ मैं यहां पर स्लॉट कट किया है उसके जगह पर जो हमारा चार्जिंग मॉडूल है उसको में लगाने वाला हूं तो यहां पर आप देख थोड़ा जाद लगा दिया जिसके बजे से जो है मेरा यहां पर switch जो था वो जो है एकडम उसके अंदन जाम हो गया और इसको मैंने चेक नहीं किया मने पूरा इसको assembly कर दिया ता लेकिन यहें work नहीं किया क्योंकि इसका switch जो है उसको बनाने मैंने अच्छी तरह से चिपकाएा था तो मेरी पूरी मैनत यूझ ट्नी वेकार तो प्रेंड हो ओगा ता वो आप मैं आपको यह पर दिखा रहा हूँ देन फ्रेंड इसके जगह पे मैं आपर एक नया स्विच उच करने वाला हूँ जो कि लगबग उसी की साइज का है और यह भी जो है थ्री पिन स्विच ही है देन फ्रेंड उसके बाद मैं यहां पर जो है डिजाइन में थोड जाना काफी ज़्यादा डिफिकल्ट था क्योंकि काफी ज़्यादा छोटा है तो आप इसके होजिसे मैं इसको रिकॉर्ड नहीं कर पाया और यहां पर आपके लिए लिए देख सकते हो मैंने चार्जिंग मोडल भी लगा दिया है और यहां पर मैंने बटन को सपोर्ट करन नौइस सुनाई देगी तो आरो में वेरा पीछे पंका चल रहा है उसको मैं बंद करना भूल लिया तो फ्रेंड स्पिकर हमने टेस्ट कर लिया है देन उसके बाद यहां पर जो मैंने बैटरी थी उसको भी लगा दिया है और उसके बाद फ्रेंड जो हमारा सर्किट था आउडियो एंड ब्लुटूथ का उसको भी मैं कुछ इस तरह से आपर लगा दूँगा देन हमारा speaker जो कुछ इस तरह से इसके उपर आ जाएगा और फ्रेंड आपर देख सकते हैं हमारा box जो है perfect size का बना है तो फ्रेंड अभी चलो इसको लगाते हैं तो इसके उपर sticker लगा रहता है speaker जो हमारा है तो उसको जो है कुछ इस तरह का tape लगा होता है basically तो उसको निकालने के बाद देन हम इसको जो है हमारी grid ती यानि जाली जो लगाया हमने उसके उपर कुछ इस तरह से चिपका देंगे और चिपकाने के बाद यहाँ पर देख सकते हूं मैं आप टेस्ट करके बता रहूं कि यह किस तरह से यहाँ पर fix होगा याप और देख सकते हो कि, मैं आप को चेकर के बता रहे हूँ, लेकिन झाप इसको आसानी से open करके जो है कोई भी पार्ट अगर खराब होता थो आप इसको जो रिपेर कर सकते हो बड़े या राव बड़े ही आसानी से एक यहाँ पर देख सकते हो कि मैं यहां पर श्पिकर लगा रहा हूं और यहां यहां पर कुछ इस तरह से इसके लगा दूँगा बॉक्स के अंदर बॉक्स के लगाने के बाद जो हमारे जो छोटे-छोटे स्क्रूब मैंने लिये थे उसको मैं यहाँ पर साइट से लगा के जो इसको अच्छी तरह से टाइट कर जूँगा अभी हमारा देख सकते हो कि मिनी स्पीकर यानि छोटू सा यार ह यहाँ पर बनके रेडी हो चुका है और यार देखने में काफी ज़्यादा अच्छा लग रहा है मुझे इसका कलर यार इसे पसंद आ रहा है अगर आप उसा कलर पसंद नहीं आता अगर आप बनाते हो तो आप जो ही इसको अपने हिसाब से यहाँ पर पेंट कर सकते हो करते हैं और बचता है हमाए लास्ट का इस्टेप जो होता है कि हम इसकी करेंगे ब्राणडिंग क्योंकि आत बिना ब्राणडिंग के मजा नहीं आए तो इसको बनाया इसेrid नहीं है इस वीडियो के last step पे यानि जो है हमारा इसकी testing करना जब तक यह अच्छी तरह से work नहीं करेगा तब तक हमारा पूरी मेहनत बेकार हो जाएगे तो चलो इसको करते हैं टेस्ट सो फ्रेंड अभी इसकी testing सुरू करते हैं सो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं सभी चीज़े यहाँ पर अच्छी तरह से यहाँ पर असेंबल हो गई है देन फ्रेंड यहाँ पर आपको कुछ इस तरह सा micro sb जो insert करना है और यह चार्ज होना start हो जाता है ठीक है फ्रेंड मैंने माइक लगा दिया है अगर आप जानना चाहते हो कि इस तरह का माइक किस तरह से बनाते हैं तो आप जो है मेरे YouTube चैनल पर पड़ी वीडियो को चेक कर सकते हो देन चलो यार इसको करते हैं testing तो मैं यहाँ पर पहले on कर देता हूं and on करने के बाद आपको यहाँ पर एक फास्ट पेरिंग है इसकी देन उसके बार यापर मैं आपको सॉंग्स प्ले करके बता रहा हूं so फ्रेंड यार वीडियो अभी खतम नहीं हुई है कि और आप जो इस वीडियो को पुरा आनन्द ले यार मैं आप और आपको बहुत सारी मुजिक भी आगे वीडियो में सु आपको इस पीकर की आवाज कैसी लेगी मुझे जरूर कमेंट करके बताना है प्लीज इस वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करना और अगर आपने वीडियो काफित देख लिया है तो यार इस वीडियो के एक लाइक जरूर कर देना और हाँ जाते जाते एक और इंपोर्टेंट बात अगर आपने मेरी यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार सब्सक्राइब कर लो ना क्योंकि मैं और भी ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो बना तरो तूंगों फ्रेंड चलो बाइब आ इए